हाय गाइस, आज मैं आपसे sem ki sabzi keema recipe share करने वाली हूँ। बहुत ही इजी recipe है और बहुत टेस्टी बनता है। आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करना, बनाना सबको पसंद आएगी। पूरी recipe को अच्छी तरह देखना। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो sem ki sabzi keema recipe बनाने के लिए यहाँ मैंने कढ़ाई ले ली है। सबसे पहले हम इसमें तेल डालेंगे। तेल हमें यहाँ डालना है तीन बड़े चम्मच। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे तीन तेज़पत्ता और तीन दालचीनी के टुकड़े। इसके बाद हमें डाल देना है बारह से पंद्रह काले मिर्च। इसे थोड़ा क्रैकल होने देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। ये मैंने एक बड़े साइज़ की प्याज ली है जिसे रफली कट किया है। प्याज डालने के बाद अब हमें यहाँ पे प्याज को लाइट ब्राउन होने तक पका लेना है। इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, बस लाइट ब्राउन होने तक पका लेंगे। तो ये देखिए प्याज जो है लाइट ब्राउन हो चुकी है हमारी। अब इसमें हमें डालना है कीमा। तो ये मैंने पाव किलो कीमा लिया है। कीमे को अच्छी तरह धो लेना है। कीमा हम इसमें डालेंगे, उसके बाद हमें यहाँ पे कीमे को अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। कीमे को हम यहाँ पे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। आप देख सकते हैं कीमे को मैंने अच्छी तरीके से भून लिया है। oil जो है सेपरेट हो गया है। अब एक चम्मच इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और अब हमें यहाँ पे अदरक लहसुन के पेस्ट को भून लेना है ताकि कीमे की स्मेल चली जाए। तो यहाँ पे अदरक लहसुन के पेस्ट को हम भून लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे अदरक लहसुन के पेस्ट को भून लिया है। अब इसमें हमें डालना है हरी मिर्च। तो यहाँ मैंने चार हरी मिर्च ली है जिसे कट कर लिया है। एक ये मीडियम साइज़ का मैंने टमाटर लिया है। टमाटर को भी मैंने रफली कट किया है। हरी मिर्च और टमाटर को हमें अब मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद अब हम टमाटर को सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। तो ये देखिए टमाटर जो है हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ सब्ज़ी। तो यहाँ मैंने sem ki sabzi ली है। सब्ज़ी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले लीजिए। आप जितने लोगों के लिए बना रहे हैं उस हिसाब से आप कीमा और सब्ज़ी की क्वांटिटी ले सकते हैं। सब्ज़ी डालने के बाद अब इसमें हमें डाल देना है नमक। तो यहाँ अपने टेस्ट के हिसाब से हम नमक डाल लेंगे। नमक डालने के बाद अब सभी चीज़ों को हम यहाँ पे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने बिल्कुल अच्छी तरीके से सब्ज़ी को और कीमे को मिक्स कर लिया है। अब इसे हम कवर करके पकने के लिए रख देंगे ताकि सब्ज़ी थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए मैंने बस इसे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर रखा और सब्ज़ी जो है हमारी यहाँ पे सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसमें हमें कुछ मसाले शामिल करना है। तो इसमें मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच मैं इसमें डालूँगी लाल मिर्च पाउडर। तीखा आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा garam masala और आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे ज़ीरा पाउडर। इतने मसाले डालने के बाद अब हमें यहाँ पे डालना है पानी। तो यहाँ मैं आधा ग्लास पानी डाल रही हूँ ताकि मसाले अच्छी तरीके से पक जाएँ। तो मसाले और पानी डालने के बाद हमें यहाँ पे इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और अब हम यहाँ पे मसाले को पकने के लिए रख देंगे मीडियम फ्लेम पर। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे बस तीन से चार मिनट के लिए पका लिया है। मसाला जो है बिल्कुल अच्छी तरीके से पक चुका है और ये देखिए सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है। अब हमें यहाँ पे फ्लेम को ऑफ़ कर लेना है और इसे हम सर्व कर लेंगे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और आप जब भी ये रेसिपी बनाएंगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। ऐसी ही टेस्टी रेसिपीज़ के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे।